फ्रेंड, मैं Vimal Agrawal, welcome to this channel. आज हम इस वीडियो में कुछ फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग बात करेंगे। जैसे कि आप सब लोगों को पता है, हम इस चैनल के माध्यम से स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में निकली हुई फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग बात करते हैं। सो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, जिससे स्टेट और सेंट्रल फार्मासिस्ट के रिगार्डिंग अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक प्रॉपर पहुँच सके। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं यहाँ पर जो फार्मासिस्ट की वैकेंसी निकली हुई है, ये स्टेट लेवल पर निकली हुई है या सेंट्रल लेवल पर निकली हुई है। यहाँ पर जो फार्मासिस्ट की पोस्ट रहने वाली है, नंबर ऑफ पोस्ट की बात कर लें तो सेवन नंबर ऑफ पोस्ट रहने वाली है। पोस्ट जो है वो फार्मासिस्ट की रहने वाली है, अलग अलग डिपार्टमेंट में ये पोस्ट रहने वाली हैं और अलग अलग डिपार्टमेंट के साथ यहाँ पर अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में ये पोस्ट रहने वाली हैं। जिस तरीके से नंबर ऑफ सेवन जो पोस्ट हैं यहाँ पर, वो यहाँ पर डिवाइड किया हुआ दिखाया गया है कि कहाँ पर किस डिस्ट्रिक्ट में कितनी पोस्ट रहने वाली है और किस डिपार्टमेंट के अंडर में रहने वाली है। क्वालिफिकेशन की बात कर लें तो आपके पास में बी फार्मेसी या फिर डी फार्मेसी होना मैंडेटरी है और एज ए रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना भी मैंडेटरी है। बेसिकली यहाँ पर ये चीज़ें इन्होंने मेंशन नहीं, नहीं की हैं, नहीं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ये मेंशन है कि आप एज ए रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना आपका मैंडेटरी है। ओनली यहाँ पर इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ये मेंशन किया है कि आपके पास में बी फार्मेसी या डी फार्मेसी होना मैंडेटरी है, उसके बाद ही आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी सेवनटीन थाउजेंड पर मंथ यहाँ पर सैलरी रहने वाली है। एज लिमिट की बात कर लें तो 43 ईयर एज लिमिट रहने वाली है। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशंस यहाँ दी हुई हैं। इस पेज की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड हो जाएगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद पेज को ओपन, लिंक को क्लिक करोगे, पेज ओपन होगा और इसकी टर्म्स कंडीशंस यहाँ पर आप रीड प्रॉपर तरीके से कर सकते हैं। अब ये जान लेते हैं कि इस वैकेंसी के लिए किस तरीके से अप्लाई करना है। जैसे कि आपको हमने बताया, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद इस पेज की लिंक वहाँ पर दी हुई है। उस पेज की लिंक को क्लिक करके पेज को ओपन करके आप स्क्रॉल डाउन करते हुए जब नीचे की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ पर एक तो लास्ट डेट पता चल जाएगा। इसकी लास्ट डेट 10 जनवरी 2022 रहने वाली है। और जैसे ही आप मोर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे तो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा, जिसमें सारी डिटेल्स प्रॉपर दी हुई हैं कि किस तरीके से आपको ये अप्लाई करना है। इसकी टर्म्स कंडीशंस, रूल्स, रेगुलेशन सारा कुछ दिया हुआ है। और ऑफिशियल नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद, रीड करने के बाद में अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए तो आपको अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना होगा। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। जिस तरीके से हमने क्लिक किया और हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच चुके हैं और किस तरीके से आपको अप्लाई करना है यहाँ पर दिया हुआ है। एप्लीकेशन प्रोसेस किस किस तरीके से एप्लीकेशन प्रोसेस, प्रोसेस आपकी रहने वाली है। Click on registration link to start filing online application. तो सबसे पहले तो रजिस्ट्रेशन करना है आपको। देखो जब स्क्रॉल डाउन करोगे यहाँ नीचे लिखा हुआ है रजिस्ट्रेशन, ये रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद में इसमें पोस्ट सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा और देन एप्लीकेशन को इंग्लिश में आप प्रॉपर तरीके से फिलअप कर लोगे। उसके बाद में after filling required information system will generate login ID password, और आप जैसे ही फॉर्म को फिलअप कर दोगे तो लॉगिन आईडी पासवर्ड आप क्रिएट कर पाओगे। और then login ID password जैसे ही क्रिएट होगा तो आप लॉगिन कर लोगे। लॉगिन करने के बाद यहाँ आप लॉगिन कर लोगे, एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा आपको, पासवर्ड मिल जाएगा। तो ये मिलने के बाद में आप लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद में आप इन्फॉर्मेशंस जो होंगी, डिटेल फॉर्म की जो इन्फॉर्मेशंस होंगी फर्स्ट पेज में वो फिलअप करोगे। उसके बाद अपना फ़ोटो आपको फोटोग्राफ जो है वो स्कैन करके अपलोड करना है, अपने सिग्नेचर हैं वो स्कैन करके अपलोड करने हैं। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, बेसिकली इंटरव्यू के समय जब इस वैकेंसी के लिए इंटरव्यू कराएंगे वो, तो आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर लेके जाने होंगे। उसके बाद में आपको इसकी एप्लीकेशन फ़ीस सबमिट करनी होगी। इसमें कुछ बैंक चार्जेस भी होंगे, वो भी आपको पेड करने होंगे। और इस एप्लीकेशन की जो फ़ीस रिसिप्ट है वो आप निकाल के रखिए और आपके मेल एड्रेस पर भी वो मेल कर दी जाएगी। देन उसके बाद में after successful payment application printed facilities will be made available. जैसे आप कर लोगे पेमेंट, एप्लीकेशन फॉर्म फाइनल हो जाएगा। फाइनल होने के बाद में उसका फाइनल प्रिंट आउट आप निकाल के रखिएगा एज ए फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो सिंपल स्टेप में रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद में लॉगिन आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। लॉगिन होने के बाद में एप्लीकेशन फॉर्मेट आएगा, उसको फिलअप करना है, फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करने हैं, उसके बाद में पेमेंट करना है, फ़ीस भरनी है और उसके बाद में पेमेंट करने के बाद में आपको एक फ़ाइनल प्रिंट निकाल के रखना है इस एप्लीकेशन फॉर्म का। देन उसके बाद ये प्रॉपर तरीके से आप अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपको कोई भी क्वेरी है कि कौन से स्टेट के इसके लिए पर्सन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि हमने आपको बताया इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ये मेंशन नहीं किया हुआ है कि इन वैकेंसियों के लिए कौन पर्सन या किस स्टेट का पर्सन अप्लाई कर सकता है, ये ऐसा मेंशन नहीं किया है। अगर आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखना है इसका तो हम बता चुके हैं किस तरीके से आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख पाओगे। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगी, उस पर क्लिक करना है, एक पेज ओपन होगा, पेज को स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ आना है और मोर इन्फॉर्मेशन की लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। वहाँ पर यह मेंशन नहीं किया हुआ है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में कि आपके पास में as a registered pharmacist particular state में होना चाहिए। उन्होंने मेंशन किया है कि आपके पास में डिप्लोमा इन फार्मेसी या बैचलर फार्मेसी होना मैंडेटरी है, आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और फिर भी आपको और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आपको ये हेल्पलाइन नंबर दिए हुए हैं, यहाँ पर ये हेल्पलाइन नंबर पर दिए हुए टाइमिंग पर आपको कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हो, कोई भी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो इस वैकेंसी से रिलेटेड। ये यहाँ पर नंबर मेंशन किए हुए हैं और टाइम भी मेंशन किया हुआ है। मंडे से सैटरडे ग्यारह बजे से लेके पाँच बजे तक आप कभी भी नंबर्स पर कॉल करके जो भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहो इस वैकेंसी से रिलेटेड आप उस नंबर पर कॉल करके ले सकते हो। इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, जिससे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में निकली हुई फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक प्रॉपर पहुंच सके।